हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका quantum maths के नए वीडियो पे। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं Group Theory. Group Theory ये एक ऐसा टॉपिक है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट माना जाता है आपके एग्ज़ाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से और साथ में रिसर्च के भी पॉइंट ऑफ व्यू से। Group Theory को आगे बढ़ाने से पहले हमें Group Theory के बारे में कुछ जानना होगा, जिससे होगा ये कि Group Theory को समझने में इंटरेस्ट डेवलप होगा और उस इंटरेस्ट से हम इजीली Group Theory के कई सारे कॉन्सेप्ट को हम समझ सकते हैं। ठीक है, तो चलिए बात करते हैं Group Theory के बारे में। तो शुरुआत करते हैं हम क्लास इलेवेंथ से। तो क्लास इलेवेंथ में आपने मैथमेटिक्स के अंदर आपने पढ़ा होगा एक टॉपिक जिसका नाम था परमुटेशन। परमुटेशन आपने और कॉम्बिनेशन आपने पढ़ा होगा, लेकिन फ़िलहाल हम सिर्फ और सिर्फ परमुटेशन की बात कर रहे हैं। तो परमुटेशन जब आपने पढ़ा होगा तो क्या आपने कभी ये जानने की कोशिश की कि परमुटेशन के कॉन्सेप्ट को किसने इंट्रोड्यूस किया था? तो परमुटेशन के कॉन्सेप्ट को इंट्रोड्यूस करने वाले जो साइंटिस्ट थे वो थे लग्रांजे, लग्रांज या फिर लग्रांजे। तो जो लग्रांजे थे वो बेसिकली परमुटेशन के कॉन्सेप्ट के ऊपर जब काम कर रहे थे तो उनको कुछ डिफ़िकल्टीज हो रही थी, उनको कुछ डिफ़िकल्टीज हो रही थी और वो जो डिफ़िकल्टीज थी बेसिकली वो ग्रुपिंग से रिलेटेड थी, जिनके बारे में ये उतना नहीं जानते थे जितना कि एक और साइंटिस्ट थे जिनका नाम था, जिनका नाम था गलोइस। पूरा नाम इनका था एवरिस्ट गलोइस, एवरिस्ट गलोइस। तो बात कर रहे थे हम कि लग्रांजे जब परमुटेशन के कॉन्सेप्ट पर काम कर रहे थे तो उनको डिफ़िकल्टीज़ का सामना करना पड़ रहा था और वो डिफ़िकल्टीज़ थी ग्रुपिंग से रिलेटेड। तो जब इनको डिफ़िकल्टीज़ का सामना करना पड़ रहा था तो उसी समय पर एक साइंटिस्ट एंटर करते हैं जिनका नाम था एवरिस्ट गलोइस, और ये मात्र पंद्रह साल के थे और पंद्रह साल की उम्र में लग्रांजे को हो रही प्रॉब्लम को इन्होंने सॉल्व कर दिया था Group Theory के कॉन्सेप्ट को देकर। ठीक है, तो अगर कोई आपसे पूछता है कि Group Theory का जो फादर है वो किस किसे कहा जाता है, तो आप बेधड़क आप ये कह सकते हैं कि एवरिस्ट गलोइस को। और Group Theory के कॉन्सेप्ट को बेसिकली 1830 में इसको इंट्रोड्यूस कराया गया था। और एक बात और जानकर आपको हैरानी होगी कि जो एवरिस्ट गलोइस थे वो मात्र 20 साल की उम्र में इनकी डेथ हो गई थी। जिस प्रकार से हमारे भारत के महान गणितज्ञ मैथमेटिशियन श्रीनिवास रामानुजन, रामानुजन जिनकी डेथ जो हुई थी वो बेसिकली 32 ईयर्स के एज में हुई थी।
तो ये काफ़ी अर्ली एज में इनकी डेथ हुई थी एवरेस्ट गलोइस की। तो I hope कि ये सुन के काफ़ी अच्छा लगा होगा कि Group Theory किस तरीके से इंट्रोड्यूस कराई गई थी। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं ग्रुप की। लेकिन ग्रुप के बात करने से पहले यहाँ पे हम Group Theory के अंदर कुछ और टर्मिनोलॉजी है उनको हमें समझना होगा। अगर वो हम टर्मिनोलॉजी समझ लेते हैं तो और भी ईज मिलेगा Group Theory को कॉन्सेप्ट को समझने में। तो चलिए नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। तो फर्स्ट टर्मिनोलॉजी है वो है हमारे पास फंक्शन। ठीक है, दूसरा टर्मिनोलॉजी हमारे पास है binary operation, binary operation. ठीक है, और इसी तरह के और भी हमारे पास टर्मिनोलॉजीज़ हैं, लेकिन उनमें से ये टर्मिनोलॉजीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं यहाँ पर हम फंक्शन को। ठीक है, फंक्शन, फंक्शन के बारे में आपने क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में काफ़ी अच्छी तरह पढ़ लिया है, लेकिन फिर भी हम क्या करेंगे कि फंक्शन के डेफिनेशन को एक बार फिर से रिकॉल करेंगे, जिससे कि कॉन्सेप्ट तरोताज़ा हो जाए और binary operation के कॉन्सेप्ट को हम ईजिली समझ पाएँ। ठीक है, तो यहाँ पर हम कंसिडर कर लेते हैं एक सेट ए जो कि नॉन एम्प्टी सेट है और एक सेट एक बी सी। ठीक है, इसके अंदर एलिमेंट हमारे पास ए बी सी और दूसरा हमारे पास जो सेट है बी, ये भी नॉन एम्प्टी सेट है जिसमें हमारे पास एलिमेंट है डी ई और एफ। ठीक है, अब हम क्या करते हैं, इन सेट के हम मैपिंग करते हैं। सेट ए के जो एलिमेंट है हम लिख लेते हैं ए बी और सी, और सेट बी के जो एलिमेंट हैं उसको हम लिख लेते हैं डी ई और एफ। ठीक है, अब हम मैपिंग स्टार्ट करते हैं। हम मैपिंग इस तरीके से स्टार्ट करते हैं कि जो सेट ए के जो एलिमेंट है वो रिलेटेड है सेट बी के एलिमेंट डी से, और जो बी है वो ई से रिलेटेड है, और जो सी है वो एफ से रिलेटेड है। ठीक है, अच्छा यहाँ पर जो सेट ए है इस सेट ए को हम क्या कहते हैं, डोमेन कहते हैं। ठीक है, और जो एंटायर सेट बी है इसको हम क्या कहते हैं, कोडोमेन। ठीक है, तो डोमेन के जितने भी एलिमेंट है, डोमेन के जितने भी एलिमेंट है, अगर उसकी यूनिक इमेज है कोडोमेन के अंदर, सेट जो हमारे पास ए है यानी कि जो डोमेन है, डोमेन की एवरी एलिमेंट का यूनिक इमेज अगर कोडोमेन में है, तो इस तरीके की जो मैपिंग होती है, इस तरीके की जो मैपिंग होती है ये स्पेशल टाइप के रिलेशन को रिप्रेजेंट करती है, और वही स्पेशल टाइप का जो रिलेशन है उसी को हम क्या कहते हैं, हम फंक्शन कहते हैं। तो I hope कि आपको ये फंक्शन जो है आपको समझ में आ गया होगा, आपने रिकॉल कर लिया होगा कि फंक्शन किसे कहते हैं, यानी कि every element of set A has unique image in set B. ठीक है, चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे पहुंचते हैं और समझते हैं binary operation किसे कहते हैं। Binary operation, binary operation में इस बाइनरी का मतलब होता है टू, और इस टू का मतलब क्या होता है, यानी कि ये जो टू है वो किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, तो ये जो टू है वो दो एलिमेंट्स को रिप्रेजेंट करता है। क्योंकि हम Group Theory पढ़ रहे हैं और Group Theory के अंदर हम किसको डील करते हैं, हम सेट को डील करते हैं। अब क्योंकि जो हम सेट को डील कर रहे हैं तो सेट के अंदर जो एंट्रीज होती हैं वो क्या होती हैं, एलिमेंट्स होती हैं, इसलिए यहाँ पर बाइनरी का मतलब दो एलिमेंट्स से है और ऑपरेशन का मतलब ऑपरेशन। अगर हम दोनों ये वर्ड को कंबाइन करें तो ये बन जाता है दो एलिमेंट्स पर लगने वाला ऑपरेशन। कोई अगर आपसे ये पूछता है कि binary operation क्या होता है तो आपको ये नहीं कह देना है कि दो एलिमेंट्स पर लगने वाला ऑपरेशन ही binary operation होता है। इसका जो डेफिनेशन है वो थोड़ा सा अलग है जो हम अभी समझने वाले हैं। उससे पहले हम क्या करते हैं, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं जिससे होगा क्या कि हम binary operation को और अच्छी तरह से समझ पाएंगे। तो चलिए हम अपना एग्जाम्पल शुरू करते हैं। तो एग्जाम्पल में हमारे पास ये जो पिक्चर गिवन है, ये जो पिक्चर है, इस पिक्चर को मैं अभी फ़िलहाल नाम देता हूँ मशीन, मशीन, ठीक है। अब जो मशीन है, ये जो ऊपर से दिखाई दे रहा है, ये जो इसका आउटर अपीयरेंस है, ये बेसिकली इस मशीन का ढांचा है। अब ये जो ढांचा है वो तो काम करेगा नहीं, मशीन क्या करती है, उसके अंदर जो मैकेनिज़्म बना हुआ है वो मैकेनिज़्म ही काम को करती है। यानी कि जो ये मशीन है ये अंदर वाले मैकेनिज़्म को ये ऑर्डर देगी और वो अंदर वाला मैकेनिज़्म उस ऑर्डर को लेकर उस पर ऑपरेशन शुरू कर देगा। यानी कि हम इनडायरेक्टली कहें तो मशीन क्या करता है, ऑपरेट करवाता है अंदर वाले मैकेनिज़्म से। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि अगर मशीन ऑपरेट करवाता है तो ये क्या हो जाएगा, ऑपरेटर। यानी कि इनडायरेक्ट वे में हम मशीन को ऑपरेटर कह सकते हैं। अब ये ऑपरेटर है तो अंदर क्या होगा, तो अंदर होगा ऑपरेशन, अंदर होगा ऑपरेशन, ऑपरेशन मतलब वर्क, ठीक है। तो I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा कि मशीन को हम इनडायरेक्टली ऑपरेटर क्यों कह रहे हैं और अंदर ऑपरेटर क्या करता है, ऑपरेट करता है, ऑपरेशन करता है, ठीक है। अब क्योंकि जिस तरीके का मैकेनिज्म होगा उस तरीके का वो ऑपरेटर कहलाएगा और उस तरीके का वो ऑपरेशन को परफॉर्म करेगा, ठीक है। एग्जाम्पल के रूप में हमारे पास यहाँ पर एक मशीन है एम वन और एक मशीन यहाँ पर है एम टू, ठीक है। अब जो एम वन मशीन है, हम मान लेते हैं कि ये क्रशर मशीन है और ये कटर मशीन है। हम यहाँ पर गन्ने का एग्जाम्पल ले लेते हैं। अगर मान लीजिए कि हमारे पास यहाँ पर अगर हम गन्ना डालते हैं, ठीक है, यहाँ पर हम दो गन्ने डालते हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर आपने देखा होगा कि यहाँ पर दो जगह यहाँ पर छोड़ी गई है, वो किस लिए छोड़ी गई है, वो इनपुट के लिए छोड़ी गई है, ठीक है। यहाँ पर जो दो हमारे पास जो जगह है वो दो इनपुट के लिए है। अच्छा, अब दो इनपुट ही क्यों, एक इनपुट भी दी जा सकती थी, तो दो इनपुट की क्या ज़रूरत थी यहाँ पर? दो इनपुट की ज़रूरत इसलिए है क्योंकि यहाँ पर हम binary operation की बात करें और binary operation में दो एलिमेंट्स एट अ टाइम लेते हैं। तो दो एलिमेंट्स जब लेंगे तो यहाँ पर दो इनपुट की जगह भी होनी चाहिए, इसलिए यहाँ पर हमने दो इनपुट की जगह को यहाँ पर रखा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर हम मान लेते हैं कि दो इनपुट, पहला इनपुट हमने ए ले लिया और दूसरा इनपुट हमने बी ले लिया। आप ऐसा भी कर सकते हैं कि इनपुट यहाँ पर ए यहाँ पर बी ले सकते हैं, ठीक है, ऊपर नीचे हो सकता है, ऐसा कोई दिक्कत है नहीं, ठीक है।
अब यहाँ पर इनपुट के रूप में हमारे पास ए और बी है। जब इसको अंदर डालेंगे तो अंदर क्या करेगा, एक क्रशर मशीन अपने मैकेनिज्म को क्या कहेगा, ऑर्डर देगा कि भैया इसको ऑपरेट करो। अब ये क्योंकि यहाँ पर क्या है, जो ऑपरेटर है वो क्रशर है, तो यहाँ पर जो ऑपरेशन होगा वो क्रशर वाला ऑपरेशन होगा। मान लीजिए कि ए हमने डाला और ए को क्या कर दिया उसने, अंदर ऑपरेशन लगाया ओ सी। ओ सी मतलब ऑपरेशन लगा रहा है क्रशर वाला, यानी कि क्रशर ऑपरेशन यहाँ पर लग रहा है, यानी कि जो ऑपरेटर है वो क्रशर वाला है। फिर बी यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ पर आउटपुट के रूप में आपको कुछ ऐसा ही देखने को मिलेगा, ओ सी बी। ये जो पूरा यहाँ पर जो रिजल्ट आ रहा है वो एक सिंगल रिजल्ट है, यानी कि दो इनपुट डालने के बाद आपको एक सिंगल रिजल्ट देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो ये जो सिंगल रिजल्ट है हमारे पास, इसको रीड कैसे करेंगे, तो ए ओ बी या फिर ए ओ सी बी, ठीक है, या फिर ए ए ऑपरेटेड बी, ठीक है। तो ये हमारा रिजल्ट है, ठीक है। दूसरे मशीन में हम देख लेते हैं कि यहाँ पर हमने क्या मान लेते हैं कि ए इनपुट दिया, यहाँ पे हमने बी इनपुट दिया, तो यहाँ पर हमारे पास एक कटर है, तो यहाँ पर जो ऑपरेटर है वो कटर वाला ऑपरेटर है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा ए ओ सी टी और यहाँ पे बी, और रिजल्ट हमें क्या मिलने वाला है, जिस तरीके से यहाँ पर ए ओ सी बी मिला था, यहाँ पे क्या मिल जाएगा ए ओ सी टी बी। यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये दोनों हमने जो इनपुट डाला और ये दोनों इनपुट डाला, ये दोनों इनपुट सेम है, उसके बावजूद भी हमारे पास यहाँ पर जो रिजल्ट आप देख सकते हैं, रिजल्ट यहाँ पर डिफरेंट है, क्योंकि यहाँ पर ए ओ सी बी है, यहाँ पर क्या है ए ओ सी टी बी, ठीक है। तो रिजल्ट डिफरेंट क्यों है, क्योंकि यहाँ पर जो ऑपरेटर है, यहाँ पर ऑपरेटर क्रशर है और यहाँ पर ऑपरेटर कटर है। तो जब आपका इनपुट सेम हो और हमारे पास ऑपरेटर डिफरेंट हो तो आपको रिजल्ट भी डिफरेंट ही मिलेगा। तो I hope कि आपको इतना समझ में आ गया होगा। चलिए इसको और अच्छी तरह समझते हैं with the help of mathematicals, ठीक है। मैथमेटिकली हम इसको समझेंगे तो और ईजिली ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो पाएगा। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। हाँ, तो Binary operation में हम यहाँ पर क्या कर लेते हैं, जिस तरीके से हमने यहाँ पर इनपुट ए और बी लिया था और आउटपुट यहाँ पर ऑपरेटर ओ है, जनरल है हमारे पास, फिलहाल अभी कोई मशीन क्लियर नहीं है कि क्रशर है या कटर है, तो हम मान लेते हैं कि ऑपरेटर ओ है, ठीक है। अब यहाँ पर हमारे पास इनपुट में क्या मिलेगा, A O B, this is the result and these are the inputs, ठीक है। अच्छा, इन इनपुट्स को एक और नाम देते हैं Binary operation के अंदर, हम इसको नाम देते हैं, इसको हम बोलते हैं ऑपरेंड्स। ऑपरेंड एक है तो ऑपरेंड, ये भी एक है तो ऑपरेंड, और दोनों को कंबाइनली कहेंगे तो इसको हम बोल देंगे ऑपरेंड्स, ठीक है। ये हमारे पास क्या होता है, ये रिजल्ट होता है, ठीक है। अब क्रशर हमारे पास है, ठीक है, क्रशर। अब क्रशर के जगह पे जो ऑपरेटर है, अच्छा ऑपरेटर से एक और बात याद आई, आपने छोटी क्लासों में पढ़ा होगा four fundamental, four fundamental, four fundamental operators, ठीक है, फोर फंडामेंटल ऑपरेटर्स, ठीक है। फोर फंडा फंडामेंटल ऑपरेटर्स जो है मैथमेटिकल ऑपरेटर बेसिकली, ठीक है। तो फोर फंडामेंटल ऑपरेटर्स जिसको हम क्या कहते हैं, ऑर्डिनरी, ऑर्डिनरी मैथमेटिकल ऑपरेटर्स भी कहते हैं, ठीक है। फोर फंडामेंटल मैथमेटिकल ऑपरेटर्स या फिर फोर ऑर्डिनरी मैथमेटिकल ऑपरेटर्स, जो कि वो कौन-कौन से होते हैं, प्लस, माइनस, मल्टीप्लिकेशन और ये डिवीजन, ठीक है। इससे आप काफ़ी फैमिलियर हैं कि, ठीक है, क्योंकि आपने बचपन में ये किया हुआ है, आपने अभी पढ़ भी रहे हैं तो उसमें भी इसका यूज़ होता है प्लस, माइनस और मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन का, ठीक है। तो यही वो फोर फंडामेंटल मैथमेटिकल ऑपरेटर्स है, ठीक है। तो यहाँ पर क्रशर जो हमारे पास है, ये जो ऑपरेटर है, यहाँ पर इन चारों में से कोई सा भी ऑपरेटर ले सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पर ऑपरेटर के रूप में यहाँ पर मैं ले लेता हूँ प्लस, ठीक है। और यहाँ पर ऑपरेटर के रूप में मैं यहाँ पर ले लेता हूँ, चलिए मैं यहाँ पर मल्टीप्लिकेशन ले लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं ले लेता हूँ मल्टीप्लिकेशन, ये मल्टीप्लिकेशन ऑपरेटर है, यहाँ पर ये प्लस वाला ऑपरेटर है, ठीक है। यहाँ पर मैं क्या डालता हूँ, यहाँ पर मैंने ए इनपुट डाला और यहाँ पर मैंने बी इनपुट डाला। अब ऑपरेटर के जगह जो ओ था यहाँ पर, ओ, ओ की जगह यहाँ पर, यहाँ पर ऐसा था ना ए ओ बी, अब यहाँ पर क्रशर था तो ओ सी, ठीक है, तो यहाँ पर भी हो जाएगा सी। तो यहाँ पर हमारे पास रिजल्ट क्या आएगा, ए और ओ सी के जगह पे हमारे पास है प्लस, तो हमारे पास आ जाएगा बी, जो कि हमारे पास एक थर्ड रिजल्ट को शो करेगा, दैट इज़ द सी, ठीक है। यानी कि हमारे पास ये हो जाएगा A plus B equal to C, ठीक है। आपने ए और बी डाला, आपको एक थर्ड एलिमेंट मिला जो कि इससे, इन दोनों से क्या है, डिफरेंट है, ठीक है। इसको मैथमेटिकली समझते हैं। अगर मैं ए को रिप्लेस कर दूं वन से और बी को रिप्लेस कर दूं मैं टू से, तो यहाँ पर ए के जगह पर हमारे पास हो जाएगा वन और इसके जगह पे हो जाएगा हमारे पास ओ सी और बी के जगह पे हो जाएगा हमारे पास टू। तो इस तरीके से हम देखें तो हमारे पास हो जाएगा वन प्लस में टू इक्वल टू थ्री, यानी कि सी के जगह पे थ्री आ जाएगा। यानी कि जब इनपुट आप वन और इनपुट टू डालते हो तो रिजल्ट आपको थ्री मिलता है, क्योंकि ऑपरेटर यहाँ पर क्या है, प्लस है। सिमिलरली यहाँ पर अगर आप इनपुट डालते हो वन और यहाँ पर इनपुट डालते हो आप टू, यानी कि सेम इनपुट डालते हो, तो यहाँ पर आपको देखो रिजल्ट कैसे मिलने वाला है। यहाँ पर रिजल्ट आपको यहाँ पर, यहाँ पर देखो, यहाँ पर जो ऑपरेटर है वो यहाँ पर क्या है, मल्टीप्लिकेशन है, तो यहाँ पर वन इंटू में टू मिलेगा, यानी कि टू, यानी कि यहाँ पर आपने डिफरेंट, यहाँ पर सेम, सॉरी, यहाँ पर सेम आपने इनपुट डाला, यहाँ पर सेम इनपुट डाला, उसके बावजूद भी यहाँ पर आपको डिफरेंट, यहाँ पर डिफरेंट आपको क्या मिल रहा है, आउटपुट मिल रहा है। क्यों मिल रहा है? क्योंकि यहाँ पर आपने ऑपरेटर अलग रखा हुआ है, यहाँ पर ऑपरेटर आपने प्लस रखा हुआ है और यहाँ पर आपने ऑपरेटर माइनस का रखा हुआ है, इसलिए आपको क्या है, रिजल्ट यहाँ पर डिफरेंट देखने को मिल रहा है। तो आई होप कि इतना आपको समझ में आ गया होगा। चलिए एक बार और एग्जांपल लेते हैं क्रशर मशीन का, जिससे और भी क्लियरिटी आ जाएगी कि Binary Operation क्या है। लेकिन उससे पहले एक बार हम फिर से हम फंक्शन के डेफिनेशन को रिकॉल करते हैं यहाँ पर। तो जैसे कि हमने यहाँ पर एग्जांपल लिया था कि एक सेट ए और एक सेट बी है जो कि नॉन एम्प्टी सेट है, अगर उनके ए से बी की मैपिंग कराएं, वो इस तरीके से कराते हैं कि ए रिलेटेड से डी है और बी रिलेटेड ई है और सी रिलेटेड टू एफ है। तो उस केस में हमारे पास हम फंक्शन किसे कह रहे थे कि सेट ए के जितने भी एलिमेंट हैं, सेट ए के जितने भी एलिमेंट हैं, अगर उनकी यूनिक इमेज है सेट बी के अंदर, तो इस तरीके की जो मैपिंग आप कर रहे हो, इस मैपिंग को हम फंक्शन कह देते हैं, ठीक है। तो फिर से हम चलते हैं अब क्रशर वाले एग्जाम्पल पर, ठीक है। तो ये हमारा क्रशर मशीन रहा, ठीक है। इसके अंदर हमने ज़रा ध्यान से देखिए, यहाँ पर हमने क्या किया, यहाँ पर हमने वन लिया और यहाँ पर हमने टू लिया इनपुट। क्रशर जगह हमने क्या लिया था, क्रशर के जगह पर हमने लिया था प्लस, यानी कि जो क्रशर ऑपरेटर है उसकी जगह पर हमने क्या लिया है, प्लस। और यहाँ पर हमें रिजल्ट क्या मिलेगा, वन प्लस में टू इक्वल टू थ्री। ये तो हमने वन लिया और टू लिया तो हमें रिजल्ट क्या मिला, थ्री। अगर हम वन की जगह पे हम क्या ले लेते हैं, वन की जगह पे हम ले लेते हैं थ्री और टू की जगह पे ले लेते हैं हम फोर, तो उस केस में हमारे पास क्या मिलेगा, ये थ्री प्लस में फोर इक्वल टू सेवन। तो आप देख सकते हैं कि जब हमने वन और टू लिया था तो यहाँ पर थ्री रिजल्ट मिल रहा था, और जैसे हमने यहाँ पर थ्री और फोर, यानी कि हमने इनपुट डिफरेंट किया तो आउटपुट भी डिफरेंट मिला। यानी कि हम कह सकते हैं कि अलग अलग इनपुट पे अगर अलग अलग आउटपुट मिलता है तो ये जो पूरा मशीन है, ये मशीन एक फंक्शन कहलाने लग जाता है, ठीक है। तो I hope कि समझ में आ रहा होगा कि क्या मैं कहना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो जब अलग-अलग इनपुट पे अलग-अलग आउटपुट आपको मिल रहा है तो इस पूरे मशीन को आप फंक्शन कह रहे हैं। और मशीन को ही तो हम क्या कह रहे थे, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखें तो मशीन को ही हम क्या कह रहे थे, मशीन को ही हम ऑपरेटर कह रहे थे यहाँ पर, ठीक है। मशीन को ही हम ऑपरेटर कह रहे थे। तो इस हिसाब से यहाँ पर जो मशीन ऑपरेटर है और ऑपरेटर यहाँ पर कौन है, प्लस, यानी कि यहाँ पर जो फंक्शन है वो कौन है, प्लस है। एक बार मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ कि जब हम अलग-अलग इनपुट पे अलग-अलग आउटपुट मिले, अगर अलग-अलग इनपुट पे अलग-अलग आउटपुट आपको मिलता है तो उस केस में ये जो मशीन होता है वो एक फंक्शन कहलाता है। और फंक्शन, ये जो मशीन ही फंक्शन है, ज़रा ध्यान से देखिए, मशीन ही फंक्शन है। और मशीन को हमने क्या कहा था, मशीन को हमने ऑपरेटर कहा था। और ऑपरेटर को हमने किससे रिप्लेस किया था मैथमेटिकली, तो वो था प्लस। तो यहाँ पे जो प्लस है वो ऑपरेटर है और ऑपरेटर ही मशीन है, तो उस हिसाब से मशीन को हम फंक्शन कह रहे हैं। तो हम कह सकते हैं कि प्लस ही क्या होता है हमारे पास, फंक्शन होता है। यानी कि जो मैथमेटिकल ऑपरेटर्स होते हैं वही फंक्शन होते हैं, ठीक है। अभी आगे चल के यही फंक्शन हमारे पास क्या हो जाएगा, Binary operation हो जाएगा। लेकिन कब Binary operation होगा उसके लिए हमें डेफिनेशन को ध्यान देना होगा। बिना डेफिनेशन के थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होगा इसको समझना। तो चलिए एक बार डेफिनेशन पे चलते हैं। तो ये रहा हमारे पास Binary operation का डेफिनेशन, ठीक है, कि let G be a set, let G be a set, और जो जी सेट होना चाहिए वो नॉन एम्प्टी सेट होना चाहिए, ये शर्त है, ठीक है। तो let G be a set then a binary operation on set G. जैसे कि हमने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है कि Group Theory के अंदर हम सेट को डील करते हैं, तो Binary operation भी किस पे लगेगा, सेट पर ही लगेगा। यानी कि then a binary operation on set G is a function. हमने बोला ना कि Binary operation वहाँ पर जो था वो हमारे पास क्या था, यहाँ पर देख लीजिए एक बार कि जो Binary operation, ठीक है, इसको यही यही तो ऑपरेटर है, इसी को हम Binary operation कहेंगे। तो Binary operation से पहले वो क्या होना चाहिए, एक फंक्शन होना चाहिए, एक फंक्शन होना चाहिए, ठीक है। चलिए डेफिनेशन पे, तो यहाँ पे कह रहा है कि let G be a set then a binary operation on set G is a function that assigns each ordered pair of element of G and element of G, ठीक है। इसके कहने का मतलब क्या है, इसके कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए कि आपके पास एक नॉन एम्प्टी सेट जी है और इस जी में से, इस जी का जो ऑर्डर पेयर है, अब जाहिर सी बात है जी का ऑर्डर पेयर कैसे मिलेगा, जब हम जी को जी का क्रॉस प्रोडक्ट ले लेंगे तो हमारे पास क्या मिलेगा, यहाँ पर ऑर्डर्ड पेयर मिलेगा, ठीक है। ऑर्डर्ड पेयर यहाँ पे मिलेगा और यहाँ पर ऑर्डर्ड पेयर आपको एक्स और वाई बिलोंग्स टू जी कुछ ऐसा होगा, ठीक है। यानी कि ऑर्डर पेयर कुछ ऐसा मिलेगा आपको, ठीक है। यानी कि एक्स हमारे पास जी से बिलोंग करेगा, वाई भी हमारे पास जी से बिलोंग करेगा और एक्स कॉमा वाई हमारे पास जी क्रॉस जी का हमारे पास एलिमेंट होगा। यानी कि अगर हमें क्या चाहिए, ऑर्डर पेयर चाहिए, तो हमें क्या करना पड़ेगा, उसी सेट का उसी सेट से क्रॉस प्रोडक्ट करवा लेना पड़ेगा, ठीक है। तो ये चीज़ तो क्लियर हो गई कि अगर हमें ऑर्डर पेयर चाहिए तो हमें क्रॉस प्रोडक्ट चाहिए उसी सेट का, ठीक है। अब क्या है, कहने का मतलब क्या है, इस डेफिनेशन से हम समझते हैं इस चीज़ को, काफ़ी इजीली हम इस, इस चीज़ को समझ पाएंगे इस डेफिनेशन से कि let G be a non empty set if F G F यानी कि फंक्शन, ठीक है, function defined from G cross G to G on set G is a mapping then F is called a binary operation on G. यानी कि एफ कह रहा है कि एफ हमारे पास एक फंक्शन है जो कि डिफाइंड है जी क्रॉस जी से, जी क्रॉस जी से जी पर, तो उस केस में हमारे पास जो ये मैपिंग की गई है, ये मैपिंग की गई है यहाँ से, ये जो मैपिंग की गई है वो कहाँ से कहाँ पे की गई है, जी क्रॉस जी से जी पर की गई है। अगर ऐसा है और साथ में हमारे पास ये जो कंडीशन है ये फुलफिल करवाता है तो उस केस में हमारे पास क्या होगा, F is a binary function. कैसे, तो एग्जाम्पल से हम समझते हैं इस चीज़ को। हमारे पास है जी क्रॉस जी और यहाँ पर हमारे पास है जी। इस जी क्रॉस जी के अंदर जो हमारे पास एलिमेंट होंगे वो सब किस फॉर्म में होंगे, एक्स कॉमा वाई के फॉर्म में, यानी कि ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्म में है, क्योंकि जी क्रॉस जी के जितने भी एलिमेंट होते हैं वो ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्म में होते हैं और जी के अंदर जितने भी एलिमेंट होंगे वो ऑर्डर्ड पेयर के फॉर्म में नहीं होंगे। हम मान लेते हैं कि इस जी के अंदर हमारे पास वो एक सी एलिमेंट है, जिससे हमारे पास क्या है कि जी क्रॉस जी का जो एलिमेंट है एक्स कॉमा वाई वो रिलेटेड है। रिलेटेड है इसका मतलब क्या है कि जो सी है वो एक्स कॉमा वाई का इमेज है। तो ये, ये जो हमारे पास कंडीशन है वो यही कह रहा है कि अगर A comma B, A comma B अगर जी क्रॉस जी का एलिमेंट है तो ए कॉमा बी जी के, है ना, जी के एलिमेंट से क्या होना चाहिए, रिलेटेड होना चाहिए, यानी कि जी के अंदर जो एलिमेंट है वो इसका इमेज होना चाहिए। जैसे यहाँ पर देख, देख भी सकते हैं कि इसका जो इमेज है वो सी है। अगर ऐसा है तो उस केस में जो भी फंक्शन यहाँ पर डिफाइंड होगा ये फंक्शन क्या कहलाएगा, ये Binary operation कहलाएगा। तो I hope कि इतना आपको समझ में आ गया होगा। चलिए एक एग्जांपल से और समझते हैं, तब आपको ये पूरा क्लियर कट समझ में आ जाएगा कि Binary operation हम किसे कहते हैं। एग्जाम्पल हमारे पास जो है वो है सेट ऑफ रियल नंबर पर, ठीक है, सेट ऑफ रियल नंबर। तो सेट ऑफ रियल नंबर हमारे पास किस तरीके से लिखते हैं, R equal to x comma y such that x comma y belongs to आर, ठीक है। इसका ऑर्डर पेयर लेना थोड़ा सा काफ़ी डिफिकल्टी होता है, ले ही नहीं सकते ऐसा समझ लीजिए आप, ठीक है। तो इसका ऑर्डर पेयर आप लेने की कोशिश मत कीजिए, रोस्टर फॉर्म में कन्वर्ट करने की कोशिश मत कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास एक फंक्शन हमारे पास, ज़रा ध्यान से देखिए। सबसे पहले हमारे पास जितने भी Binary operation होते हैं हमारे पास, वो कितने होते हैं हमारे पास, टोटल हमारे पास फोर होते हैं, प्लस माइनस मल्टीप्लिकेशन और ये डिवीज़न। लेकिन कब कौन सा Binary operation होगा इसके लिए कुछ कंडीशन है, वो देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर हम जो फंक्शन हम डिफाइन कर रहे थे यहाँ पर, function F defined from R cross R, R cross R, ठीक है, टू are, यानी कि यहाँ पर मैंने आर क्रॉस आर इसलिए रखा है क्योंकि यहाँ पर हम जो एलिमेंट लेते हैं वो दो एलिमेंट लेते हैं ऑर्डर पेयर के फॉर्म में है, इसलिए हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर आर क्रॉस आर ले रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पर हम आर पे डिफाइन कर रहे हैं। तो यहाँ पर फंक्शन के जगह पे हम क्या ले लेते हैं, ऑपरेटर ले लेते हैं प्लस, ठीक है, हम ऑपरेटर ले लेते हैं प्लस और यहाँ पर ले लेते हैं सच that, ठीक है, define from R cross R, ठीक है, R cross R to R. अब ये कह रहा है कि जो प्लस यानी कि जो ये ऑपरेटर है क्या एक Binary operation है या नहीं है, तो देख लेते हैं। हम दो एलिमेंट ले लेते हैं वन कॉमा टू, हम दो एलिमेंट ले लेते हैं, ठीक है। अब ये दो एलिमेंट है हमारे पास, इसको हमें क्या करवाना है, हमें ये करवाना है कि दोनों एलिमेंट लें और इस पर हम प्लस वाला ऑपरेटर लगाएं तो वो भी आर के अंदर ही आना चाहिए, ठीक है। तो ज़रा ध्यान से देखिए, वन कॉमा टू जो हमारे पास है वो बिलोंग्स टू आर है, आर क्रॉस आर, ठीक है, one comma two belongs to R cross R है। तो क्या अगर हम वन प्लस में टू करते हैं, वन प्लस में टू करते हैं और थ्री आता है, तो क्या थ्री are में बिलोंग्स कर रहा है? अगर ये कर रहा है तो उस केस में हमारे पास ये जो प्लस है ये एक Binary operation है, अगर नहीं कर रहा है तो ये Binary operation नहीं है। इसको इस तरीके से समझ सकते हैं आप, जैसे एग्जाम्पल में हम अब ऑपरेटर के यहाँ पर हम ले लेते हैं प्लस ही रख लेते हैं और यहाँ पर हम ले लेते हैं नेचुरल नंबर का, ठीक है, N cross N to N, ठीक है। यहाँ पर हम क्या ले लेते हैं, ऑर्डर पेयर के फॉर्म में यहाँ पर ले लेते हैं थ्री कॉमा टू और ये भी belongs to N comma sorry N cross N है, ठीक है। और यहाँ पर थ्री प्लस में टू करते हैं तो हमारे पास क्या आता है फाइव, जो कि बिलोंग्स टू हमारे पास एन है। इसका मतलब यहाँ पर जो प्लस है ये भी हमारे पास क्या है, Binary operation है, ठीक है, Binary operation है, ठीक है, एन क्रॉस एन और एन पर, ठीक है, यानी कि नेचुरल नंबर के लिए जो प्लस होता है वो एक Binary operation होता है। लेकिन लेकिन अगर मैं यहाँ पे माइनस कर दूँ, यानी कि माइनस और यहाँ पर मैं N cross N to N कर दूँ, तो क्या माइनस Binary operation होगा इसके लिए? तो देख लेते हैं, यहाँ पर सेम एग्जांपल लेते हैं यहाँ पर हम, ठीक है, three comma two, three को थ्री कॉमा टू यहाँ पर हम ले लेते हैं जो बिलोंग्स टू हमारे पास एन क्रॉस एन होता है, बिल्कुल ठीक है। थ्री भी हमारा नेचुरल नंबर होता है, टू भी नेचुरल नंबर होता है। अगर यहाँ पर थ्री माइनस में अगर हम टू करते हैं, ठीक है, थ्री माइनस में टू करते हैं तो हमारे पास क्या हो जाएगा वन, जो कि बिलोंग्स टू हमारे पास नेचुरल नंबर है, बिल्कुल ठीक है। लेकिन लेकिन अगर मैं इसके जगह पे थ्री कॉमा टू ना लेकर मैं यहाँ पर ले लेता हूँ टू कॉमा थ्री, तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा टू माइनस में थ्री इक्वल टू माइनस का वन, क्या ये नेचुरल नंबर से बिलोंग करता है? तो आंसर है नहीं। इसका मतलब, इसका मतलब ये जो माइनस है ये Binary operation कुछ नंबर्स के लिए है, कुछ नंबर के लिए नहीं है। लेकिन जो हमारे पास जो Binary operation डिफाइंड होता है वो हर एक एलिमेंट्स के लिए होता है, यहाँ पर कोई एक पर्टिकुलर एलिमेंट्स के लिए डिफाइंड नहीं होता है। तो इस हिसाब से अगर हम ध्यान से देखें तो जो माइनस है, माइनस Binary operation नहीं है नेचुरल के लिए, सेट ऑफ नेचुरल नंबर्स के लिए Binary operation माइनस नहीं होता है, ठीक है। तो I hope कि Binary operation आपको बहुत अच्छी तरह से क्लियर हो गया होगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।